कटिहार के बारसोई के Sabir Alam बने ऐतिहासिक पल के गवाह, ISRO के चंद्रयान के लैंडिंग टीम में थे शामिल। बारसोई के कलाम को सलाम। पूरे देश में एक बार फिर से बिहार का नाम का डंका बज रहा है। ISRO टीम में बिहार का बेटा भी था शामिल। दरअसल Chandrayan 3 के चांद पर सफल लैंडिंग के बाद पूरे देश में खुशी का माहौल है। इसी को लेकर बिहार का नाम का भी डंका बज रहा है। बिहार के कटिहार बारसोई अनुमंडल क्षेत्र के मोहम्मद साबिर भी थे ISRO टीम में शामिल। जहां पूरे देश में जश्न का माहौल है, इसी बीच पूरे बिहार के साथ साथ कटिहार के लिए भी यह पल बेहद खुशनुमा है, क्योंकि Chandrayan 3 के सफल लैंडिंग में ISRO ने बड़ी भूमिका निभाई। उसमें बारसोई प्रखंड क्षेत्र के सुदूर गांव छोगड़ा के रहने वाले Sabir Alam भी वैज्ञानिक के रूप में उस टीम का हिस्सा है। इस सफलता के बाद साबिर के घर में जश्न का माहौल है।
क्या नाम हुआ सर आपका?
मोहम्मद हारून रशीद।
आपका लड़का का नाम क्या हुआ?
मोहम्मद Sabir Alam.
मोहम्मद साबिर आज Chandrayan 3 का सफल परीक्षण कर चुके हैं, पूरा देश गौरवान्वित है उसके ऊपर, क्या कहना चाहेंगे उसके बारे में आज?
मैं भी काफ़ी गौरवान्वित हूँ और मुझे अपने बेटे पर, अपने देश के लोगों पर, देश के समस्त ISRO जैसे संस्थान पर काफ़ी गर्व है कि आज मेरा बेटा इस इलाके का नाम एक सुदूर देहात में रह करके एक कम उम्र में एक ISRO जैसे संस्थान में जाकर आज देश का नाम रोशन किया है। मैं अत्यधिक प्रसन्न हूँ।
ये जर्नी कब स्टार्ट हुआ था आपका लड़का का? फिर ISRO में जाने का उसका इच्छा कब जागी हुआ था कि मुझे ISRO में जाना है?
किसमें? ISRO तो वो प्रशिक्षण जिस समय वो आई I T के एग्ज़ाम दिए, आई I T के बाद ही उनका ख्याल हुआ कि हम ISRO में ही जाएंगे।
हम्म।
तो ISRO में ही आई I S T में ही वो चार साल प्रशिक्षण प्राप्त किए और चौदह दो हज़ार चौदह से दो हज़ार अठारह तक वो ISRO में ही अपना प्रशिक्षण प्राप्त किए और अच्छा रैंक से भी सफल हुए।
कब से कब तो? हम्म।
टॉप ट्वेंटी में ही उनका नाम था और उनका चॉइस के मुताबिक वो जो है V S S C Vikram Sarabhai space centre में ही अपना पोस्टिंग लेना पसंद किया और वहीं पर उस योगदान में हम लोग भी थे, वहाँ पर हम लोग मौजूद थे, मम्मी पापा हम लोग गए थे।
लैंडिंग के बाद आपका लड़का से बात हुआ, क्या कहा उन्होंने?
हाँ, उनसे बात हुई तो वो सिर्फ लगभग सात साढ़े सात बजे हमको फ़ोन किया कि अब्बा हम लोग का लैंडिंग सफल हो चुका। काफ़ी उत्साहित नजर आ रहा था, मालूम हो रहा था उनकी बात से कि अभी दो घंटा समय लगेगा, वहाँ काफ़ी डस्ट है, डस्ट बैठने के बाद हम लोग उसमें काम करेंगे और उसमें रोबोट है, वो रोबोट वाला जो होगा उसमें हम लोग का काम होगा, हम लोग जा कर के फिर काम करेंगे।
हम्म।
इतनी ही बात हुई और फिर अपना